गुद मॉर्णिंग स्टुडेंट्स हाव आ यू आई हो पॉलर फाइन सो आज का हमारा सब्सेट है कंप्यूटर और हमारा स्टांडर्ड है थर्ड आज हम उसमें क्या करने वाले हैं आज हम इसमें चेप्टेंबर 2 विंडोज उसके बारे में हम डिसकस करने वाले हैं तो हमने लास्ट वीडिया में क्या किया था चेप्टेंबर 2 है उसमें क्या है स्टार्टिंग विंडोज विंडोज से कैसे स्टार्ट करते हैं फिर क्या है आइकवन से फिर वह भी हमने सब देहें थे फिर टास्कबर ह생 वह भी हमने देखा था फिर क्या है स्टार्ट मेनू वो भी हमने सारे मेनू देखे थे फिर क्या देखा था सब मेनू मेनू के बाजू में ऐसा जो एरो होता है उस पर हम क्लिक करते हैं तो हमें जो दिखाई देते हैं वो सब सब मेनू उसके बारे में भी हमने लर्न कर लिया था फिर हम click करने से हमारा windows shut down हो जाता है फिर क्या है अब page number 13 पर exercise है तो question first है वो हमने कर लिया था अब आज हम question 2 से start करते है page number 13 question 2 filling the blanks with the help of the words given in brackets हमें यहां पर क्या करना है filling the blanks हमें यहां पर brackets भी दिये गये है brackets में कौन कौन से options है sub menu start windows shutdown and menu तो यह सारे हमें brackets में option दिये गये है first क्या है when you switch on the computer blank start automatically जब हम computer में की switch on करते है जब हम computer की switch on करते है तो blank start automatically तो answer क्या है गा window when you switch on the computer windows start automatically second क्या है in windows a list of comments is called a blank windows में list of comments यहां पर comments के सारे list होती है वो सब क्या कहते है menu थर्ड क्या है when you click on the blank button you will see the start menu हम जब computer में start button पर करते हैं तो हमें क्या दिखाए देता है start menu तो answer क्या आएगा start button when you click on the start button you will see the start menu ओके अब है 4 on a menu if you place the mouse pointer on an item with a small right arrow you will see a blank इसमें हमें यह बताया है यह समझ लो हमारे screen है यहां पर यह सारे menu के name है तो उसके बाजू में छोटा सा arrow होगा उसके बाजू में यह जो arrow है यह menu का name है उसके बाजू में arrow है तो हमें वो arrow पर click करना होगा तो जिससे क्या क्या हमें दिखाए देगा sub menu मेनू के अंदर जो मेनू है वो हमें दिखाए दें गए और यह arrow है वो सब मेनू के बाजू में सारे मेनू के बाजू में होगा 9 यह कोई-कोई मेनू के बाजू में होगा 5th क्या है तो shutdown windows click on a blank on the start menu हमें क्या करना होगा windows को shutdown करना है तो क्या करना होगा स्टार्ट मेनू में शटडाउन बटन पे क्लिक करना होगा यह हो गई हमारे एक्सजाइस फिनिश और इसी के सथ हमारा चेप्टर नुबर टू है विंडोस उसका रिवीजन भी फिनिश होता है तो आज आपको हमोग में क्या करना होगा उसमें हमने स्टार्टिंग से जो किया ना विंडोस श्टार्टिंग फिर आईकॉन्स टास्क बार वो सब के बारे में आपको वन calidad करना है